इस लिंक को आप फॉरवर्ट कर देंगे जल्दी से अपने दोस्तों के साथ साथ deepest यूर्व जिनने भी आप फॉरवर्विट करते हैं लिए इस लिंक को जल्दी से आप फॉरवर्ट करतेंगे ताकि हम जल्दी प्रातना शुरू कर सकेंगे प्रभू आप सभी को आशिश दे और इस दिन में हम प्रभू को धन्यवाद देते हैं उनकी स्तूती करेंगे प्रभीत्रवचनों को सुनेंगे और आज हम अभिश्यक के लिए भी प्रातना करेंगे इसलिए सब लोग किर्प्या प्रातना में रहिएगा और हमारे लिए भी प्रातना करें कि प्रभू हम सभी को इस्तेमाल करें और प्रभू की बड़ी महिमा हूँ तो आएए हम उस्तूती अराधना में इस समय जाएंगे वेदी पर परमपरसासन स्कार में ये शुआएंगे और हम उनकी आराधना करें इस लिंक को आप शेर कर देंगे अपने साथियों के साथ ताकि उन्हें ये लिंक ढूणने में दिक्कत ना हो प्रभू आप सभी को आशिष ते आज की दिन के लिए प्रभू को धन्यवाद देते हैं प्रभू की महिमा करेंगे सब लोग बड़ी भक्ती के साथ इस आराधना में शामिल हो जाएए झालाधना में दिय्क आराधना की 1200 कड़ना में शायओ प्रभू के साथ बड़ली के सका अपसमा हो झालाधना में गयातर जा सबय में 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 तो देएग тобой झाल झाल आराधन महिमास्तुति ओ प्रभु तेरी आराधन महिमास्तुति आराधन महिमा स्कुफी ओ प्रभु तेरी आराधन महिमा स्कुफी आनंद के साथ आये आराधन महिमा स्कुफी ओ प्रभु तेरी आराधन महिमा स्कुफी आराधन महिमा स्कुफी ओ प्रभु तेरी आराधन महिमा स्कुफी आराधना महिमास्कुति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमास्कुति जीवन देने वाले प्रभु आराधना मुक्ति देने वाले प्रभु आराधना जीवन देने वाले प्रभु आराधना आराधना मुक्ति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा सुथी गई आराधना महिमा सुथी ओर्राको देरी आरागे हमाई रातो की शान्ति देने वाले प्रभु आराधना शक्ति देने वाले प्रभु आराधना शान्ति देने वाले प्रभु आराधना शक्ति देने वाले प्रभु आराधना शान्ति देने वाले प्रभु आराधना शक्ति देने वाले प्रभु आराधना आराधना, आराधना, आराधना हो स्तुति महिमा का ये आराधना हो जोर दार दाली बढ़ा के आराधना महिमा स्तुति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा स्तुति राजां के राजा प्रभु की सुधी करें ओ प्रभु तेरी आराधना महिमास्तु सिर को छुकाई के ओ प्रभु तेरी आराधना महिमास्तु ओ प्रभु तेरी आराधना महिमास्तु आनंदेने वाले प्रभु आराधना आत्म देने वाले प्रभु आराधना आनंदेने वाले प्रभु आराधना आत्म देने वाले प्रभु आराधना आत्म देने वाले प्रभु आराधना आत्म देने वाले प्रभु आराधना आराधना, आराधना आराधना, आराधना आराधना हो स्तुर्ति महिमाँ आराधना हो स्तुर्ति एक साथ मिलक गाएं आराधना महिमास्तुर्ति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमास्तुर्ति आराधना महिमा सुथी ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा सुथी आराधना महिमा सुथी ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा सुथी चंगा करने वाले प्रभु आराधना, स्वास्त देने वाले प्रभु आराधना आराधना, स्वास्त देने वाले प्रभु आराधना आराधना, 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 आराधना हो सुति महिमा का ये, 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 आराधना हो सुत वो प्रभु तेरी आराधना मही मास्तुती शमा करने वाले प्रभु आराधना प्यार करने वाले प्रभु आराधना शमा करने वाले प्रभु आराधना प्यार करने वाले प्रभु आराधना आराधना हो सुति महिमा गये आराधना महिमा सुति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा सुति आराधना महिमा सुति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा सुति आराधना महिमा सुति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा सुति ओ प्रभु तेरी आराधना महिमा सुति विश्वास के साथ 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 ये सुनाम की जय जय कार करो ये सुनाम की जय जय कार आत्मा नाम की जैय जैकार करो आत्मा नाम की जैय जैकार करो जै जैकार करो आत्मा नाम की जै जैकार जै जैकार करो आत्मा नाम की जै जैकार जाली बजाकर आत्मा के साथ इश्वास के साथ ये सुनां की जै जैकार अराधना में छुटारा है अराधना में चंकाई है अराधना में मुक्ती है ये सुनां की जै जैकार ये सुनां की जै जैकार करो ये सुनां की जै जैकार करो ये सुनां की जैकार करो ये सुनां की जै जैकार करो ये सुनाम की जैजेकार करो हलेलुया, हलेलुया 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 बिश्मास के साइ हलेलुया, हलेलुया ये सुराजा आएगा, शैतान को भगाएगा, बीमारियां मिठ जाएगे, दुख सारा मिठ जाएगा, बंदनों को तोड़ेगा, अभिशेख देगा, आत्मा वो देगा, गैंसर मिठ आएगा, कोरोना मिठ आएगा, लहू से वो धोएगा, रोकी चंगे होएगे, चमत पार होएगा, चिन प्रकट भी होएगे, ये सुरा जाएगा, ये सुरा जाएगा, ये सुरा जाएगा, अल्लीय काइब, आएगा, जाएगे, जाएगे होएगे, आत्मा प्रकट एगाओे, ये सुरा जाएगे, एसुरापने होएगे, जाएगे, ये सुरा जाएगवएगे, श्रोच्ता मादेख दैएगा, Eksa, Eksa, Eksa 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 Hashanabat Darabat Allah रच्षमसदरे नामसे तार जिनकारी शक्व अवितर दनाा आज्मा ये श्चमसे अरुतरे आप आपको आपकताः एंद्स येसु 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 मेरे भाई मेरे बहन येसु इस समय अपने आशिशे बहा रहे हैं येसु को अपने हिर्दे में अपने जीवन में जगा दे येसु आपके जीवन में आना चाहते हैं वो कह रहे हैं मेरे बेटी मेरे बेटी तु निराशा तु परिशान तु दुखी है तु बीमार है तु बं मैं हूँ रास्ता, मैं हूँ मार्ग, मैं हूँ जीवन, मैं हूँ सत्य है, तेरी चिन्ताओं का उत्तर मैं हूँ, तेरी निराशा का उत्तर मैं हूँ, तेरी कर्ज का उत्तर मैं हूँ, तेरे दुख और तेरी बिमारी का उत्तर मैं हूँ, तेरे आज्वों का उत्तर मैं हूँ तेरे सब कुछ, तेरे सब सवालों का उत्तर येशु है मेरे भाई, मेरे बहें येशु, येशु और बस येशु अपनी आखे बंद करें और येशु का नाम पुकारना शुरू करें येशु ने कहा मेरा नाम लेकर तुम जो कुछ मांगो के वो तुमें निश्च़ ही दिया चायेगा येशु का नाम कुछारते जाईए येशु बोलिए अपने होटों से, अपनी जीव से येशु बोलते जाईए जब लंगडे को पेत्रुस और सिमोन और योहन ने चंगा किया उन्होंने येशु के नाम पर किया था इसलिए येसु का नाम बोलते जाएए येशु येसु बोलते जाएए अगर उची वाज में बोल सकते हैं येसु फुकारिये येसु पुकारिये बोलिए अगर आप दो आना चाहते हैं रोईए दिल को फाड़िये प्रभु के सामने अपना रिदे पानी की तरह बहाईए ये सुख ये शुख ये शुख ये शुख ये शुख येसुख ये सुख ये शुख मेरे दिल में समा जा गए येश्वा मेरे दिल में समाचा येश्वा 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 मेरे दिल में समाचा येश्वा मेरे दिल में समाचा प्रभु से कहें मैं तुझ्य देखना चाहता हूँ कई लोग प्रभु का दर्शन पाने के लिए तरस रहे हैं कई लोगों की आंखों में आशू है उड़ाओ पुत्र ने जब होश में आया तो कहा मैं उठोंगा, मैं जाऊंगा और पिता से कहूंगा मैंने आपके और स्वर्ग के विरुद्ध बाब किया है प्यारे भाई, प्यारी वेहन, प्रिये जनों आपका प्रभु जिसने आपके लिए कोडे खाए जिसने आपके लिए अपने प्राणों को निच्छावर कर दिया जिसने आपके लिए मेरे लिए चालिस कोडे अपने शडीर पर खाए और मेरे और आपके पापों का बोच उसने उठाया प्रभु कहता है इसराइल के घराने से कहो कि प्रभु ईश्वर कहता है पश्चताब करो और अपनी देव मूर्तियों का परित्याग कर दो अपने सभी भद्स करमों का परित्याग कर दो प्रभू से कहें मैं शमा की आचना करता हूँ मैं तुझे देखना चाहता हूँ मैं तेरे पास रहना चाहता हूँ मेरे घर में आईये प्रभू तुझे देखना मैं चाहूँ तेरे और ये सुकरी बाऊँ तुझे देखना मैं चाहो तेरे और ये सु करीबाओं तुझे देखना मैं चाहो तेरे और ये सु करीबाओं तुझे देखना मैं चाहो तेरे और ये सु करिवाओ कितना है तू प्यारा तब तेरी महीमा मैं सब को सुनाओ ये सुफार, ये सुफार, ये सुफार, ये सुफार, मेरे दिल में समाता, येशुवा मेरे दिल में समाजा येशुवा आये प्रभो येशुवा येशुवा मेरे दिल में समाजा येशुवा मेरे दिल में समाजा येशुवा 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 मेरे दिल में समाजा संट पॉलुस पुरिंथियों को लिखता है प्रिये जनों क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है प्रभु कहता है ये शाया नभी का ग्रंथ द्याए 66 पत संक्या एक में हम पड़ते हैं आकाश मेरा सिहासन है प्रित्वी मेरा पाउदान है तुम मेरे लिए कौनशा घर बनाओगे मेरे भाई मेरी बेहन प्रिये जनों प्रभु के लिए कौनशा घर आप बनाएंगे संत पौलू समें बताता है क्या तुम नहीं जानते कि तुमारा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है जो इसे नश्ट करेगा मैं उसे नश्ट कर दूँगा इसलिए प्रभु से हम कहें मेरा दिल बने तेरा सिहासन तेरी आत्मा बने मेरा आसन आई इस विश्वास के साथ समर्पित होकर स्तुधी करते जाएं बंदना करते जाएं और इस गीत के द्वारा प्राश्यत करते जाएं मेरा दिल बने तेरा सिहासन मेरी आत्मा तेरा आसन मेरा दिल बने तेरा सिहासन मेरी आत्मा तेरा आसन मेरा दिल बने तेरा सिहासन मेरी आत्मा तेरा आसन मेरे मन में तू हो विराज मन ये शुख मेरे तू है बड़ा मेरे मन में तू हो विराज मन ये शुख मेरे तू है बड़ा ये शुख मेरे दिल में समा ये शुख मेरे दिल में समादा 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 ये शुख मेरे द मेरे दिल में समा जाओ येशुवा, मेरे दिल में समा जाओ हलिलुया, हे प्रभु येशु, हे पवित्र संस्कार, मैं आपकी अराधना करता हूँ, आप में विश्वास करता हूँ, आप पर भरोसा करता हूँ, आप जीवित प्रभु है, आप प्रथम और अंतिम है, आप अल्फा और ओमेगा हैं, अप डॉक्टरों के डॉक्टर हैं, आप वैद्यों के वैद्य है, हलिलुया, हे प्रभु येशु, आप प्ता के मुक से, नि निकले हुए शब्द हैं जो आदी में था अब है और अनंत काल तक बना रहता है आप सदा सर्वदा एक रूप रहते हैं मैं आपको धन्यवाद देता हूं अंगीकार करता हूं आप मुक्ती दाता है आप चंगाई दाता है धरती के ऊपर आकाश के नीचे सारी मानव जाती को आपका नाम दिया गया है आपके नाम के सामने हर एक घुटना जुकेगा हर एक जुबान बोलेगी कि इसा ही प्रभू है हालेलूइया येसु की स्तुती हो येसु को धन्यवाद है प्रभु येसु आपने कहा है मैं धर्मियों को नहीं पापियों को अश्यताप के लिए बुलाने आया हो पश्रताप के लिए बुलाने आया हो, हालेलुया, येशु के इस्दोती हो, हे प्रभु येशु, आपने कहा, मार्कोस कासु समाचार, अध्याइच्छे, परसंख्या बारा, जो चले गए, उन्होंने लोगों को पश्रताप का संदेश सुनाया, आलेलुया, येशु की सुती हो, येशु को धन्यवाद, येशु के अरादना हो, येशु की महिमा हो, येशु को धन्यवाद, ये प्रभु येशु, आपके प्यार के लिए, आपके वच्चन के लिए, जीवन के वर्दान के लिए, मैं आपको धन्यवाद देता हो, आपकी अराधना करता हो, आपकी महिमा गाता हो, आपका वचन कहता है, समय पूरा हो चुका है, इश्वर का राज निकट आ गया है, पशचताप करो, और सु समाचार में विश्वास करो, हालेलुया, प्रेरितों का कारेकलाब, अध्याय तीन, बद संक्या उन्नेस, प्रभू का वचन कहता है, आप लोग पशचताप करें, और इश्वर के पास लोट आएं, जिससे आपके पाप मिट जाएं, हालेलुया, हे प्रभू येसू, मैं विश्वास करता हो, आप जीवित प्रभू है, आप चंगाई दाता प्रभू है, शमा करने वाले प्रभू है, हे प्रभू येसू, मुझे शमा कीजिए, मेरे परिवार को शमा कीजिए, हालेलुया आज पश्चत आपका दिन है समर्पित हो जाईए प्यारे भाई, प्यारी बेहन ये शुमसी का आत्मा आपको शुद्ध करना चाहता है आपको पवित्र करना चाहता है इसलिए वो पवित्र आत्मा आप सभी लोगों को आज के इस दिन में पवित्रताई का जीवन बिताने की कृपा प्रदान करे इसलिए हम लोग इस वक्त पश्चताप का गीत गाते हुए प्रभु को समर्पित हो जाएं और प्रभु से दया की याचना करें पश्चताप करेंगे हर एक छोटी से छोटी बात के लिए अगर किसी ने अपने माता पिता को दुख दिया है तो वो पश्चताप करेंगे रभु से शमा की याचना करें दया सागर प्रभु कृपा सागर प्रभु दया हम पे तुकर प्रभु पापी है हम दया सागर प्रभु कृपा सागर प्रभु दया हम पे तुकर प्रभु पापी है हम दया सागर प्रभु कृपा सागर प्रभु दया हम पे तुकर प्रभु मापी है हम दया सागर प्रभु कृपा सागर प्रभु दया हम पे तुकर प्रभु मापी है हम दया सागर प्रभु कृपा सागर प्रभु दया हम पे तुकर प्रभु मापी है हम मुक्ति दाता प्रभु शांति दाता प्रभु मुक्त कर दे हमें अपराधी है हम मुक्ति दाता प्रभू, शान्ति दाता प्रभू, मुक्त कर दे हमें अप राधी है हम मुक्ति दाता प्रभू, शान्ति दाता प्रभू, मुक्त कर दे हमें अप राधी है हम मुक्त कर दे हमें अप राधी है हम दया सागर प्रभू, क्रिपा सागर प्रभू, दया हम पे तुकर प्रभू, मा पी है हम दया सागर प्रभू, क्रिपा सागर प्रभू, दया हम पे तुकर प्रभू, मा पी है हम दया सागर प्रभू, क्रिपा सागर प्रभू, दया हम पे तुकर प्रभू, मा पी है हम जितने लोग गलत रिष्टों में हैं, इस वक्त आंसू बहाते हुए, अपने पापों के प्राश्चित करते हुए, इस गीत को गाएं अनेक लोग जो प्रभू से दूर भटक गए हैं, मूर्तियों की पूजा में लिप्त हैं प्रभू उनसे इस वक्त कह रहा है, कि अपने पुराने पापों का भार फेंक दो, एक नया हिर्दे और एक नया मनोभाव धारन करो प्रभू ईश्वर ये कहता है, इस्राइलियों तुम क्यूं मरना चाहते हो, पशताब करो, स्वर्द का राज्य निकट आ गया है दोनों हाथों को सीने से लगाते हुए, नाकेदार के जैसे कहें, प्रभू मैं पापी हूँ, मुझ पर गया है प्रभू कृपा सागर प्रभू, दया हम पे तुकर प्रभू मां पी है हम दया सागर प्रभू कृपा सागर प्रभू, दया हम पे तुकर प्रभू मां पी है हम इस वक्त जो शमा नहीं कर पा रहे हैं, प्रभू से सामर्थ मांगें कि आपको अपने भाई, अपनी मां, अपने बहन, अपने रिश्टेदार, अपने मित्र को अगर किसी के बॉस ने उसके सेक्रेटरी के साथ बुरा बरताव किया है, शरीर को इस्तिमाल करने का प्रयास किया गलत संबंद सेक्रेटरी के साथ बनाने का दफ्तर में इस वक्त आपके साथ गलत काम किया आपके किसी अध्यापक ने आपके किसी टीचर ने आपके किसी घर के विक्ती ने आपके जीवन पर गंदी नजर डाली और आप उसे शमा करने में असमर्त है प्रबु कहता है शमा कर दो क्योंकि मैंने तुम्हें भी शमा कर दिया है और तुम्हारे जीवन में वो बात आज प्रबु नया जीवन शुरू करने वाला है मतिकासूसम चार अध्याय तीन बत संक्या आठ में प्रबु कहता है कि पशताब का उचित फल उत्पन करो दया सागर प्रभु कृपा सागर प्रभु दया हम पे तुकर प्रभु मापी है हम दया सागर प्रभु प्रिपा सागर प्रभु दया हम पे तुकर प्रभु मापी है हम दया सागर प्रभु प्रभु कहता है प्रेरितों का कारिकलाप अध्याय तीन पत संक्या उन्निस आप लोग पशताब करें इश्वर के पास लोट आएं कि जिससे आपके पाप मिट जाएं हलेलुया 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 हे प्रभु येशो मुझ पर दया कीजिए मेरे जीवन से मेरे परिवार से आर्थिक तंगियों के बंधन मेरे जीवन के सभी श्रापों से मुझे और मेरे परिवार को मुझे और मेरे परिवार को मुझे कर दीजिए हलेलुया हलेलुया हे प्रभु येशो आप दुखियों से दूर नहीं है जो आपके पास आते हैं आप उन्हें गले से लगाते हैं हलेलुया प्रकाशना ग्रंत अध्याएदो अध्संख्या पांच मावित्र वचन कहता है पशताब करो पहले जैसा आचरण करो करो नहीं तो मैं तुम्हारे पास आकर तुम्हारा दीपाधार उसके स्थान से हटा दूँगा हालेलुया येसु की सुति हो येसु को धन्यवाद येसु की अरादना हो येसु की महिमा हो इस वक्त वो लोग पशताब करें जिन्होंने अपने माता पिता को मारा बीटा धक्का दिया घर से बाहर निकाला उन्हें रोटी नहीं दी उन्हें पानी नहीं पिलाया इस वक्त आप अपने इस पाप के लिए शमा की याचना करें साती सात अगर पती पतनी ने एक दूसरे को अपवित्र किया है इसलिए प्रभू से शमा की याचना करें अपने विचारों को शुद करने के लिए प्रभू से शमा की याचना करें अपने घर में पाप की कमाई लाया है तो पशताप कर लेना प्यारे भाई प्यारी बेहन क्योंकि आज नया जीवन शुरू हो रहा है पवित्र आत्मा आपके उपर अधिकार ले रहा है जके उसके विशे में हम पढ़ते हैं लूकस का सूसमा चार अध्याई 19 की उसने प्रण किया आज के बाद मैं सब गलत कामों को छोड़ूँगा जिसको ठगा है उसका मैं चार गुना लोटा दूँगा और प्रभू ने कहा आज इस घर में मुक्ती का आगमन हो गया आपके घर में आपके शरीर में आपके परिवार में मुक्ती का आगमन हो रहा है अभी शेख को ग्रहन करना प्रभू आपको छूर रहा है ये शुमा रखा आपके शरीरों को छोड़े, आपके घरों को छोड़े, चौक्तों पिछोनों को छोड़े, आप पवित्र किये गए पिछोनों को, येश्य मसी पवित्र लहू से, आज पवित्र करना लेलुईया बारा कुंदला इश्य का बारा कुंदला इश्य का बारा, और अब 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 दया कर, मैं मुसा के जैसे इन हाथों को उटाते हुए, तेरे बच्चों के लिए प्राइश्चित करता हूँ प्राइश्चित करता हूँ इन पर दया कर, इनके बच्चों पर दया कर, इनके खेत कल्यानों पर दया कर, इनके खेत बारी पर दया कर, इनके बिसनस पर दया कर, पती पत्नियों पर दया कर प्रवो यह शो, पुराने जीवन की निलट तक जीवन चरिया तू, शमा कर दे प्रवो, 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 शमा कर दे Thank you Jesus, Sabha Pita Alleluia, Alleluia दोनों हाथों को सीने से लगाए दोनों हाथों को सीने से लगाए इस वक्त अपनी हर एक निकम्मी बात का प्रभू कहता जवाब देना पड़ेगा तुझे इसलिए उस निकम्मी बात के लिए मापी माँगना नाकिधार के जैसे बोलना प्रबू मैं पापी हूं मुझ पर दिया कर उड़ाओ पुत्र के जैसे बोलना पिता मैं आ रहा हूँ मैं लौट रहा हूँ मैं लौट रहा हूँ प्रबू मैं तेरे पास आ रहा हूँ अपने बच्चे के साथ अपनी पतनी के साथ मैं जाने अनजाने में तुझ से दूर भटक गया था मैं भटकता रहा परन्तु शांती नहीं मिली मैं खाता था मेरी भूख नहीं मिठती थी पीता था लेकिन मेरी प्यास नहीं बुषती थी क्योंकि तुम मेरे जीवन में नहीं था मैं तेरे पास आ रहा हो समर्पित कर दे अपनी मेहनत को अपने काम को अपनी घूमी को अपने जानवरों को अपनी बकरी के बच्चे को भी समर्पित करे अपने ठेले को समर्पित करे जो ठेले से मजदूरी कमाते हैं उस समर्पित हो जाए अपने आटो रिक्षा को समर्पित करें अपनी बस को समर्पित करें गाड़ी को समर्पित करें अपने वेल्डिंग के बिजनस को समर्पित करें प्रभू ब्लेस कर रहा है आपको आपके घर को ब्लेस कर रहा है प्रभू कहता है मैं तेरे एक एक चीज को ब्लेस करोगा, तेरी चौकट, तेरे बिच्छोने, जिसमर तू सोता है, उसे मैं ब्लेस करोगा, अगर आपका बिस्तर अपवित्र है, तो आज प्रभु से कहना, उसे ब्लेस करना, आज प्रभु से कहना कि उसे ब्लेस करो, बहुत सारे लोगों के बिस्तर अपवित्र है, प प्रभू से कहें प्रभू मैं शमाखी याचना करता हूं ब्लेस करो पिता, ब्लेस करो तेरे पास आता हूँ येसु तेरे पास तेरे पास आता हूँ येसु तेरे पास तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास, तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास मेरा जीवन लाता हूँ, येसु तेरे पास मेरा जीवन लाता हूँ, येसु तेरे पास तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास प्रभू मेरा नौकर बिमार है, हाथ रख दो तो वो चंगा हो जाएगा, एक शब्द कह दो और मेरा सेवत चंगा हो जाएगा आप एक शब्द कह दो प्रभू तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास, तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास मेरा जीवन लाता हूँ, येसु तेरे पास मेरा जीवन लाता हूँ, येसु तेरे पास अपने घर को, अपने बिजनस को, अपने भायों को, अपने बच्चों को तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास अपनी बीमारे, अपने कश्चों को, अपने बिजनस को, अपने जीवन को तेरे पास आता हूँ, येसु तेरे पास हर दिन मेरी हर बाँ, तेरे स्थोति करती रहे हर दिन मेरी हर बाँ, तेरे स्थोति करती रहे हर पर मेरी हर सास तेरी महिमा गाती रहे दाहिना हाथ उठा कर हर दिन मेरी हर सास दोनों हाथ उठा कर मेरी महें आती रहे पूरे मन से येशुवाँ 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 आता हूँ इबराहीम इसहाग और याकूब का इश्वट जिसने इस्राइलियों को सूखे कदम लाल सागर बार कराया यदि आप उससे पवित्र आत्मा मंगेंगे तो वो क्यों ना देगा यदि मनुश्य अपने बच्छों को सहज अच्छी चीजें देता है तो वो मंगने वालों को ये सो तेरे पास थाटारों ये सो तेरे पास अपनी बेटी औपने बेटें अपनी बत्नी को अपने पती को झरे पस अगा हू ये एसु ंसु तरे पस तरे पस अगा हो ये सो तेरे पास तेरे पास आता हो ये सो तेरे पास आता हो ये सो तेरे पास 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 तेरे पास आता हो आप लोगों ने सत्य का वचन सत्य का वचन अपनी मुक्ति का सू समाचार सुनने के बाद इसा में विश्वास किया और आप उस पवित्र आत्मा की महर लग गई जिसकी प्रतिग्या की गई थी वो हमारी विरासत का आश्वासन है और इश्वर की प्रजा की मुक्ति की तयारी जिससे उसकी महिमा और स्तुती हो येसु की इस्तुती हो येसु को धन्यवाद प्रभु का वचन हमें बताता है कि प्रभु की बाते मेरे और आपकी सोच के परे है जो आप सोचते हैं परमेश्वर वैसा नहीं सोचता है संथ पौलुस लिखता है फिलिप्पियों को अध्याई चार पत संख्या साथ में कि इश्वर की शांती जो समझ के परे है उसे हम समझ नहीं सकते हैं इश्वर का प्रेम जो समझ के परे है संथ पौलुस हमें बताता कि हम उसे समझ नहीं सकते हैं इसलिए संत योहन अपने सुसमा चार अध्याई सोला पत्संग्या बाइस में हमें बताता है कि आपको जो आनंद दे दिया गया है उसे कोई छीन नहीं सकता है ये सुकी स्तुति हो और वो आनंद है पवित्र आत्मा जिसकी हम साधना कर रहे हैं मैंने आप से कल बताया कई लोगों को ये बात समझ में नहीं आती है और समझ में आएगी भी नहीं क्योंकि संत पौलस बताता है कि ये सोच, ये शांती, ये आनंद मनुश्यों की सोच से कहीं ज़्यादा परे है हलेलुया इसलिए अपेसियों को लिखा उसने, मैंने आपके लिए वचन पढ़ा कि आपने सत्त का वचन सुनने के बाद ही क्या किया, इसा में विश्वास किया वैसे नहीं किया इसलिए जब पेतरुस को लोग सुनते थे, तो वो सत्त का वचन सुनते थे प्रेरितों का कारिकलाप अध्याए पांच में हम पढ़ते हैं खोजे ने प्रभु का वचन पढ़ा, सुना और उसने इसा में विश्वास किया और वो आनंद उससे लिया नहीं गया बलकि उस आनंद को चार गुना ज़ादा कर दिया और उसने बप्तिस्मा ग्रहन करके पशताप करते हुए मुक्ती का अनुभव किया हालेलूया येशू की स्तुती हो तो संत पेत्रूस अपने पहले पत्र में लिखता है अध्याए एक पत्र संक्या पांच में कि इश्वर की शक्ती से सुरक्षित रहने के लिए पवित्र आत्मा की मोहर हम पर अंकित है हालेलूया आपके लिए वचन पढ़ूँगा पेत्रूस का पहला पत्र अध्याए एक पत्संक्या पांच आपके विश्वास के कारण इश्वर का सामर्थ आपको उस मुक्ती के लिए सुरक्षित रखता है क्या रखता है किसके कारण विश्वास के कारण कोई और बात नहीं है केवल आपके विश्वास के कारण इश्वर का सामर्थ उस मुक्ती के लिए जो आपके और मेरे लिए निर्धारित की गई है मुझे और आपको सुरक्षित रखता है आमेन जो अब से प्रस्तुत है और समय के अंत में क्या होने वाली है प्रकट होने वाली है हलेलुया ये सुकी सुती हो इसलिए इस आनंद को खो मत देना प्यारे भाई और बेनो मैंने कल भी कहा जिसने मसी का नाम धारन कर लिया है उसे वचन को जांदर कोई भी प्रचारक आपको चंगा नहीं कर सकता अगर कोई चंगा कर सकता है तो वो है प्रमेश्वर का वचन हालेलुया ये सुकी सुती हो अगर आप वचन नहीं सुनेंगे वचन नहीं पढ़ेंगे चंगाई नहीं आएगी जितना मर्जी जोर लगाना जितना मर्जी पैसा खर्च करना जितने मर्जी तीरत करना वचन सुनने के बाद अगर जीवन बदलने को तयार नहीं है तो जीवन मुक्ति नहीं मिलेगी चंगाई नहीं मिखाए जाने के बाद आप और मैं उसकी राह पर चलना अनिवारिय है कुरिंतियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र अध्याए दो पद संख्या तेरा कि जब पवित्र आत्मा आपको और मुझे सिखा देता है तो हमें उसकी बातों को पालन करना अनिवारिय है कुरिंतियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र अध्याए दो पद संख्या तेरा आपके लिए वचन पढ़ूँगा मैं ताकि आपको ये याद हो जाए हम इन वर्दानों की व्याख्या करते समय मानविये प्रग्या के शब्दों का नहीं बलकि आत्मा के द्वारा प्रदत शब्दों का प्रियोग करते हैं इस प्रकार हम आध्यात्मिक शब्दावली में आध्यात्मिक तथ्यों की वेचना करते हैं समझ में आया आपको लोगों को भी कि जब भी हम आध्यात्मिक जीवन की बात हैं जब हम वचन को पढ़ते हैं तो हम कौन सी शब्दावली का परियोग करते हैं आत्मा से पुरेरित शब्दावली को इस्तेमाल करते हैं दूसरी निरर्थक भाशा नहीं इसलिए इन बातों को प्यारे भायों और बेनों मसीयों को अपने जीवन में निरंतर पालन करना है और क्यों करना है इसका जवाब संथ पौलुस कुरिंतियों के दूसरे पत्र में अध्यायत 3 पत्संख्या 18 में हमें देथा है अध्याय तीन कुरिंतियों के नाम संद्पॉलूस का दूसरा पत्र अध्याय तीन पत्संक्या 18 जहां तक हम सबों का प्रश्ण है हमारे मुख पर परदा नहीं है और हम सब दरपन की तरहां प्रभू की महिमा प्रतिबिम्बित करते हैं हालेलुया जो मसी में आ गए नए बन गए इस्टी बन गई है और पॉलूस लिख रहा है कि जहां तक हमारा सवाल है अब तुम्हारे चेहरे पर क्या नहीं है परदा पड़ा हुआ नहीं है बलकि क्या है येस्व मसी का चेहरा प्रतिबिम्बित है आप मसीयों के जीवन से प्रभू येस्व मसी का चेहरा दिखना चाहिए आपके परिवार से येस्व मसी का विहवार दिखना चाहिए आपकी जुबान से येस्व मसी की बात निकलनी चाहिए क्योंकि संतफॉलुस लिखता कि अब ऐसा है क्योंकि आप अब पुराने नहीं है आपके उपर मोहर लग चुकी है आप नए बन चुके हैं पुराना सुभाव छोड़ दें अप राद बहुत छोड़ दें और अपना चेहरा ढख के ना रहें शर्माए नहीं अंधेरे में फुस्फसाए नहीं कोने में बैटकर फुस्फसाए नहीं आत्मा के मामूरी से भर कर अपने चेहरे को येश्य मसी का प्रतिबिंवित चेहरा लेकर लोगों के बीच में जाएं ये जवाब देता है आत्मा की अगर मोहर लग गया है तो और जो पालन नहीं करेगा समझ लेना उसका जीवन अंधकार में है हालेलुया येशु की सुती हो येशु को धन्यवाद येशु की अराधना हो येशु की महिमा हो येशु को धन्यवाद हालेलुया रोमियों के नाम संतफॉलुस का पत्र अध्याय साथ असंख्याच्छे प्रभु का वचन कहता है अब हम उन बातों के लिए मर गए हैं जो बंधन में जगड़ती थी इसलिए हम सहीता से मुक्त हो गए हैं हम पुरानी लिखित सहीता के अनुसार नहीं बलकि आत्मा के नवीन विधान के अनुसार इश्वर की सेवा करते हैं जान लीजिए आप लोग प्रभु कहता है संतॉलुस लिख रहा अब वो पुरानी सहीता की बातों के अनुसार नहीं आप किसके द्वारा संचालित है पवित्र आत्मा के द्वारा क्यों क्योंकि आपके ऊपर वो पवित्र आत्मा की मोहर लग चुकी है अब वो पुराने बंधन वो पुरानी बाते जो आपको जकड के रखती थी अब वो समाप तो हो गई लेकिन बहुत से भाई बेन आज भी उन बातों में जक्ड़े हुए हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, क्योंकि वचन का ग्यान नहीं है। यारे भाई और बैनों, आपके पास वो जादूई छड़ी है, आपके पास वो खजाना है, अगर किसी को मिल जाए तो सब कुछ बेच के खरीद लेता है। मैंने आपसे कहा, हमारे पास वो खजाना है, जिसमें हर सवाल का जवाब है। उनका जीवन सोतरेगा ने, इसलिए याद रखना, जब आम पढ़ते हैं निर्गमन गरंथ में, जब इसराइली जन्ता मरूभूमे में थी, 40 साल तो प्रभू कहता, 18 साल के उपर जितने बड़े लोग थे, प्रभू ने क्या किया, उनको मरने दिया, उनको मरने दिया, क्य से नीचे वाले लोगों को उसने कनान डेश में, नई विरासत में पहुंचने का उसने अधिकार दिया, और वो लोग पहुंच गए, अलेलुया, येसु की स्तुती हो, येसु को धन्यवाद, येसु की अराधना हो, इसलिए संत पॉलूस इस बात को सपष्ट कर रहा है कि, अब आप उन बातों के लिए मर गए हैं, जो पुरानी बाते थीं, जो तुम्हें जकड के रखते थीं, दात के बदले दात, थपड के बदले थपड, वे विचार करता है तो पत्थरों से मार देना, अब वो सब नहीं रह गया, आपके उपर आत्मा का मोहर लग गया है, आ अगर विश्वास करते हैं तो आज आपके घर में मुक्ती आएगी, आज अगर विश्वास करते हैं और पुराना जीवन छोड़ते हैं, तो आपकी बिमारी जाएगी, उसे जाना पड़ेगा, क्योंकि आप अंगिकार करेंगे, आप पशताप करेंगे, और प्रभू आपक और मेरे जीवन में आज आता है, तो कितने काम होते हैं, मैं आपको अभी बताऊंगा, कितने काम, लेकिन हम नादानों को याद ही नहीं, हमें समझ में नहीं आता कि पवित्र आत्मा काम क्या करता है, जब उसकी उपस्ति आती है, तो हमें विजन मिलने लगते हैं, वो हमसे बातें करने लगता है वो हमारी अगवाई करने लगता अशोप ये काम गलत है इसमें नहीं करना यहां पर नहीं जाना फस जाओ वे दो आवाजें आने लगती है अंतर आत्मा आप से बात करने लगता है और ऐसा ही उसने नभीयों के साथ किया ऐसा ही पवित्र आत्मा ने यूसुफ के साथ किया ऐसा ही उसने मता मरियम के साथ किया ऐसा ही उसने अपने चुने हुए सेवकों के साथ किया जब वो आ जाता है तो सारा अंधकार प्रकाश में बदल जाता है हालेलुया जब वो आता है तो रास्ता दिखाने लगता है पवित्र आत्मा येश्यो मसी को ले गया उची पहाड़ी पर जहां पर शेतान ने परिक्षा लिया पवित्र आत्मा एजेकियल नभी को प्रबु का दूत उठा कर उस घाटी में ले गया परमेश्वर ने पूछा मानव पुत्र क्या पता इन हडियों में जाना सकती है कहने लगा प्रबु तू जानता है मुझे नहीं पता उसने कहा बोल फिर कह इन हडियों से और उसने कहना शुरू किया हडियां जुडने लगी सनायू आने लगी चमडा चड़ गया और उनमें प्राण वायू फूख दी गई और आ गया ये आत्मा वो आत्मा है जो पहले दिन से परमेश्वर ने मिट्टी का पुतला गड़ा उसके प्राण वायू उसके नत्वनों में फूख दिया और वो परमेश्वर का आत्मा योहन हमें बताता अपने पहले पत्र में कि इश्वर तो आत्मा है और वो आप में निवास करता है हालेलुया ये सुके सुती हो इसलिए जो उसकी अगवाई में जीवन बिताते हैं उनकी अगवाई में जब वो रहते हैं तो उन्हें किसी चीज की कमी नहीं होती है आत्मा अगवाई करता है मैंने आपको पिछले कई दिनों पहले बताया प्रेरितों का कारिकलाफ अध्याई 5 पस संख्या 17 में हम पढ़ते हैं कि आत्मा फिलिप को उठा कर ले गया खोजे के बास ले गया और उससे का जा भाग दोड रत के पीछे दोड देख कोई प्रात्ना कर रहा उसे कोई समझ में नहीं आ रहा है उसे वचन समझ में नहीं आ रहा है जा और वचन समझाओ हालेलुया तो जब पवित्र आत्मा आता है तो आपको वचन जितनी बार पढ़ेंगे उतनी बार नया मनंचिंतन आपको वो देता है आपको वचन पढ़ने का ग्यान मिलता आपको गुठने टेकने का सामर्थ मिलता है आपको परमेश्वर की हजूरी में खड़े होने का सामर्थ मिलता आपको उपवास करने का सामर्थ मितला कितने लोग हैं जो उपवास करने में असमर्थ हैं कितने लोग हैं जो गुठनों पर आने में असमर्थ हैं उनके गुठनों में दर्द होता है प्यारे भाई और वेमें मन नहीं करता है और दूर भागते हैं तो आप अगर जानना चाहते हैं कि पवित्र आत्मा की उपस्ति हमारे घर में है या नहीं तो इन बातों से आप जान सकते हैं उसकी उपस्ति हमारी रक्षा करती है उसकी उपस्ति हमारा सुधार करती है उसकी उपस्ति हमें शमा और सहायता प्रदान करती है उसकी उपस्ति हमें साक्ष देने में हमारी मदद करती है हालेलुया येसु की स्तुति हो येसु को धन्यवाद क्यूं होता है? इसका जवाब एजेकियल नभी देता है इसका जवाब एजेकियल नभी अपने गरंथ में अध्याए 36 में देता है अध्याए 36 बद संक्या 25 से 27 एजेकिल नभी का ग्रंथ अध्याए 36 बचन में हम पड़ेंगे हालेलुया येसु की स्थुति हो येसु को धन्यवाद येसु की अराधना हो येसु की महिमा हो एजेकिल नभी का ग्रंथ अध्याए 36 बद संक्या 25 से 27 तक मैं तुम लोगों पर पवित्र जल छिड़कूंगा और तुम पवित्र हो जाओगे मैं तुम लोगों को तुम्हारी सारी अपवित्रता से और तुम्हारी सब देवमूर्तियों के दूशन से शुद्ध कर दूँगा मैं तुम लोगों को एक नया हिर्दे दूँगा और तुम में एक नया आत्मा रख दूँगा ये परतिग्या थी और ये कब पूरी हो गई ये पूरी हो गई पेंते कोस्त के दिन प्यारे भाई और वेनो प्रेरितों के जीवन में वो आ गया द्रेडी करन के द्वारा हमारे उपर वो मोहर लग गई ये शुमसी ने स्वैम जाने के बाद अपना आत्मा मुझे और आपको भेज दिया गया जो प्रतिग्या कई वर्ष पहले एजेकियल के साथ किया गया था प्रभू ने उसे पूरा किया प्रभू ने उसे पूरा किया इसलिए आत्मा मेरे और आपके लिए बिच्वाई करता है प्यारे भाईयो और वेनो हालेलुया आई हम गीत गाएंगे आत्मा से बरने के लिए भेज अगनी भेज रू की अगनी भेज और उससे हमारा पूरा जीवन हमारा निरर्थक जीवन हमारे बंधन कैंसर के बंधन टीबी के बंधन हमारे स्पॉंटलाइटस के बंधन माईग्रेन के बंधन ब्लड प्रिशर के बंधन रसोलियों के बंधन तूटें नया हिर्दे हमारा प्रभू हमें प्रदान करें पुराने हिर्दे जो हाँ हमारे जो पवित्र हुए हैं प्रभू आज उन्हें पवित्र करें आए विश्वास के साथ रू की अगवाई में जाएंगे इस वक्त बंधन पूटेगा आप शब्द होंगे पवित्र होंगे विश्वास के साथ आप शब्द आप शब्द आप शब्द आप भेच अगनी भेच अगनी भेच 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 भेच अगनी रूहे पाकत अगनी भेच अगनी भेच भेज अगनी रूहे पाक की अगनी भेज अगनी भेज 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 अगनी भेज अगनी हो ऐसी पाक खुदाया पाप सभी जल जाए अगनी हो ऐसी पाक खुदाया पाप सभी जल जाए अगनी हो ऐसी पाक खुदाया पाप सभी जल जाए अगनी हो ऐसी पाक खुदाया पाप सभी जल जाए सोना जैसे भटी मे जलता वैसे हम धल जाए वैसे हम धल जाए वैसे हम धल जाए वैसे अम ददें अभिशेक में भर कर वो ही अकनी भे वो ही अकनी भे भेज अकनी रूहे पात की अकनी भेज एलिया की कुरबानी को तूने अगनी से जैसे जलाया नभी तेरे ने जूने लोगों तो था मार गिराया उनको मार गिराया वो हे अकनी भेज भेज अकनी रूहे पात की अकनी भेज भेज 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 अकनी भेज अलेलुईया येशू की इस्तुति हो येशू को धन्यवाद भेपिता परमेश्वर आज के दिन के लिए जीवन के वर्दान के लिए अच्छे स्वास्त के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ आपकी अराधना करता हूँ हे प्रभु येशू पवित्र संसकार में उपस्तित मैं आपकी अराधना करता हूँ आप में विश्वास करता हो, आप पर भरोसा करता हो, हालेलुया, येसु को धन्यवाद, येसु की अराधना हो, येसु की महिमा हो, येसु को धन्यवाद, हालेलुया, प्यारे भाई और बैनों, आत्मा की मोहर लग चुकी है, इसलिए ये कुछ वचन आज अपने साथ में र जिने मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, बाइबल से, बाइबल इसकी गवाई है, बाइबल एक एक बात की गवाई देती है, सबसे पहला वचन है, रोमियो के नाम संत पॉलुस का पत्र अध्याए आठ पत संख्या एक, कि जीवन जहां पर कोई दंड आ गया नहीं है, आम आमेन, आपको और मुझे वो जीवन दिया गया है, जहां पर अब दंड आ गया नहीं रह गई, अध्याए आठ पत संख्या एक और उससे आगे, जो लोग इसा मसी से संयुक्त हैं, उनके लिए अब कोई दंड आ गया नहीं रह गई, आमेन, क्यूंकि आत्मा के विधान ने जो इसा मसी के ध्वारा जीवन प्रदान करता है, मुझ को पाप तथा मृत्यू की अधीनता से मुक्त कर दिया है, आमेन, रिशीव this anointing, इस वचन को ग्रहन करना, कि मैं आत्मा के ध्वारा सारे पाप की अधीनता से और दंड आग्या से मुक्त हो गया हूँ, आलिलूया जीवन प्रदान करता है, मुझ को पाप तथा मृत्यू की अधीनता से मुक्त कर दिया है। हालेलुया, क्या आप विश्वास करते हैं? क्या आप विश्वास करते हैं? तो आपका उद्धार हो गया है, आमेन! इसा ने कहा क्या तुम ये विश्वास करते हो कि मैं चंगा हो तुम्हें चंगा कर सकता हूँ उसने का जी हाँ मैं विश्वास करता हूँ प्रभू ने का जैसा तुने विश्वास किया वैसा तेरे जीवन में हो जाए आमेन तो अगर आप विश्वास करते हैं कि आत्मा के विधान ने हमें इसा मसी के द्वारा पाप और मृत्यू से मुक्त कर दिया है तो आप आजाद हो गए अब कोई दंडागया नहीं रह गई आमेन हालेलुया एक जीवन है आत्मा के द्वारा प्रदत ये वो जीवन है प्यारे मसीयों प्रिये जनों जहां हम लोग पाप तथा मृत्यों की अधीनता में नहीं हैं अब हम मैं और आप आजाद हैं पद संक्या 4 में लिखा है कि जिससे हम में जो शरीर के अनुसार नहीं बलकि आत्मा के अनुसार आचरन करते हैं सहीता की धार्मिक्ता पून्नता तक पहुंच जाए आमेन तो इसलिए आप ऐसा आचरन करें मसी लोग ऐसा आचरन करें प्रभू के साथ ऐसा जीवन बिताए वचन को ऐसा पालन करें जिससे की आपकी धार्मिक्ता पून्नता तक पहुंच जाए अभी पून्नता तक पहुंची नहीं है बहुत सारी कमिया है उसमें हम करते तो है ले क्यूंकि पुरानी बाते समाप्त हो गई है कुरिंतियों के नाम संत्पॉलुस का पहला दूसरा पत्र अध्याए पांच कुरिंतियों के नाम संत्पॉलुस का दूसरा पत्र अध्याए पांच पत संख्या सत्रा अध्याए पांच पत संख्या सत्रा मेरे पीछे वचन दोराईएगा जो लोग अभी भी पुराने जीवन को पकड़ कर बैठे है अब राद बोध को पकड़ कर बैठे है प्रभू इस वचन से आपके साथ बातें कर रहा है और वो ये कह रहा है मेरे पीछे दाइना हाथ उठा कर बोलिए यदी कोई मसी के साथ एक हो गया है तो वो नई स्रिष्टी बन गया है पुरानी बातें समाप्त हो गई है और सब कुछ नया हो गया है इसलिए पुरानी बातों को भूल जाना नया नई बात पर विश्वास करना ये शाय नबी लिखता है कि जो बान, हर वो तीर, जो तेरे विनाश के लिए बनाया गया है, अब तुझ पर वो ना चलेगा, क्योंकि आत्मा के अधीन तु हो गया है, और तुझ पर मोहर लग चुकी है, हालेलुया, फिर से एक बचन पढ़ेंगे, हम एफसियों के नाम, संदकॉलुस का पत्र, अध् अध्याए दो पत संख्या 10, अध्याए दो पत संख्या 10, वचनों को याद करना, सुनना और ग्रहन करना प्यारे भायों और वेनों जरूरी है, अध्याए दो पत संख्या 10, कि इश्वर ने हमारी रचना की, उसने ईसा मसी के द्वारा हमारी स्रिष्टी की, जिससे हम पु क्यूं आपको सुन्दर बनाया क्यूं आपको इतना पैसा दिया क्यूं आपको मोटर दी क्यूं आपको गाड़ी दी क्यूं आपको सुन्दर बच्चे दिये क्यूं आपको बिजनस अच्छा बिजनस दिया जानते हैं क्यूं दिया बचन इसका जवाब दे रहा है कि जिस से आप पुन के काम करते रहें और उसके मार्ग पर चलते रहें जिससे इश्वर ने मेरे और आपके लिए तैयार किया है आमेन यह जवाब है मेरा नहीं है बाइबल का जवाब है कि यदि परमेश्वर ने आपको दिया पांच अशर्फियां दी है तो क्यों दी है अगर तीन अशर्फियां दी है तो याद करना वो क्यों दिया अगर एक दिया है तो क्यों दिया है जिससे कि आप पुर्ण का काम करे उसके साथ रहे साहिता के अनुसार चले और जीवन बिताएं क्योंकि योहन का पहला पत्र अध्याए एक पसंक्या साथ कि एक जीवन जहां पर लगातार येशु के पवित्र लहू से आप और मैं धोए जाते हैं जानते हैं आप लोग क्या कभी सोचा इस विशे में आप लोगों ने आप चर्च में आते हैं वेदी के सामने आते हैं आप अपने घर की वेदी के सामने बैठते हैं आप वचन पढ़ते हैं जानते हैं क्यों ऐसा है क्योंकि योहन का पहला पत्र अध्याए एक पत्संख्या साथ हमें बताता है कि परंतु यदि हम जोती में चलते जिस तरहां वह स्वेम जोती है तो हम एक दूसरे के जीवन के सहभागी हैं और उसके पुत्र इसा का रक्त हमे हर पाप से शुद्द करता है अमें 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 रिसीव दिस वर्ड इस वचन को अभिशेक के रूप में ग्रहन करना आपको यूही मसी नाम नहीं दे दिया गया आपके घर के कोने में जहां पर आप रहते हैं आपको प्रबु ने यूही आपका जंडा नहीं गाड़ा पहला पत्र अध्या एक पसंग के साथ मेरे पीछे दोर आईए परंतु यदि हम जोती में चलते हैं तो जिस तरह वो स्वेम जोती है तो हम एक दूसरे के जीवन के सहभागी हैं और उसके पुत्र इसा का रक्त हमें हर पाप से हमें हर पाप से शुद्द करता है तो जो व्यक्ति इस बात को स्विकार करते हैं जिन पर आत्मा की मोहर लगी है देखिए कितने काम उनके जीवन में हो रहे हैं सबसे पहले दंडाग्या समाफ्त हो गई आपके जीवन से आप पाप मुक्त हो गएं आप आपकी दंडाग्य ताकि ओर जा रही है और आप येश्यमसी के रक्त से निरंतर धोए जा रहे हैं शुद्द किये जा रहे हैं पुरानी बाते समाफ्त हो चुकी हैं सब कुछ नया हो गया है आमेन और ये क्यों हो गया ताकि आप पुन्ने के काम करते जाएं धार्मिक्ता में बढ़ते जाएं आपकी उप्वास में बढ़ते जाएं प्राथना में बढ़ते जाएं येश्य मसी का नाम जपने में आप बढ़ते जाएं और आगे लिखा है अफेसियों को पुना प्रभु लिखता है संद पॉलुस लिखता है कि ये एक ऐसा जीवन है जहां शेतान बार-बार पराजित किया जाता है अमेन हालेलुया येश्य की स्तुति हो येश्य को धन्यवाद येश्य की अरादना हो रोमियों के नाम संद पॉलुस का पत्र अध्याए 16 पत संख्या 20 ये वो स्टेटस है ये वो लेवल है ये जहां पर बचन में बतारہ है संद पॉलुस रोमियों के लिखते हुए अध्याए 16 पत संख्या 20 में वो कह रहा है कि जहां शेटान क्या हो रहा है हर बार-बार पराजित हो रहा है प्यारे भाईयो और वेनो अध्याए 16 पत संख्या 20 शान्ती का ईश्वर, शीगर ही शैतान को आपके पैरों तले कुछल देगा, आमेन, हमारे प्रभु इसा की कृपा आप लोगों पर बनी रहे, आमेन, क्या आप विश्वास करते हैं? Receive this word, receive, ग्रहन करना जरूरी है, प्रभु कहता है, रंत पोलुस लगता है, आप साधारन लोग नहीं हो, you are not an ordinary person, you are an extraordinary person, क्योंकि वचन कह रहा है, शान्ती का ईश्वर, शैतान को बहुत जल्दी तुम्हारे पैरों के नीचे डाल कर, कुछल देगा, आमेन, लाइना हाथ उठाकर अंगीकार करते हो, बचन दोर आएंगे, रोमियों के नाम संथ पॉलुस का पत्र, अभ्याए सोला, बद संक्या बीस, शान्ती का ईश्वर, शीग रही, आपके पैरों तले, शैतान को कुछल देगा, हमारे प्रभु इसा की कृपा, आप लोगों पर बनी रहे, देखिए कितनी बड़ी बात है, कितनी महान बात है, इतना बड़ा खजाना, और आप दुष्टात्माओं से डरते हैं, आप तंतर मंतर से डरते हैं, आप रात को कोई छाया दिखती तो उससे डरने लगते हैं, अंधेरे कमरे में प्रवेश नहीं करते हैं, आपको भविष्य की चिंता सोच के सताने लगती है आपको थोड़ी घबराहट होने लगती है प्रबु ने इतने महान चिन चमतकार और इतनी बातों से इतने वरदानों से मुझे और आपको क्या किया है भरपूर किया है ये एक ऐसा जीवन है जो आपको पुनर जीवित कर स्वर्ग में बैठाता है बाइबल इसकी गवाह है प्यारे भाई और बैनों फादर अशोक नहीं बाइबल इसको बता रही है कि जो पवित्र आत्मा की मोहर से अंकित हो गए है जिनोंने रिसीव कर लिया है वो रोज पुनर जीवित होकर पिता के दाहिने बैठते हैं अफेसियों के नाम संथ पॉलुस का पत्र अध्याय दो पत संख्या सोला पढ़ेंगे बचन को अफेसियों के नाम संथ पॉलुस का पत्र अध्याय दो पत संख्या छे अध्याय दो पद संख्या छे अफेसियों के नाम संद पॉलुस का पत्र अध्याय दो पद संख्या छे उसने इसाम मसी के द्वारा हम लोगों को पुनर जीवित किया और स्वर्ग में बठाया Oh my dear brothers and sisters in Christ Jesus प्रिये जनो आप कहां बठे हैं मालूम है आपको आप नहीं जानते आप कहां बेटे हैं प्रभू कहता है उस स्वर्गिये पिता ने अंतिम अलपा और ओमेगा ने आपको इसाम मसी के द्वारा कहां पर बठाया स्वर्ग के सिहासन पर बठाया आप उनर जीवित करके ये मारा विश्वास है ये हम विश्वास करते हैं इसी विश्वास में हम जीते इसी में मरेंगे और इसी में हम जी उठेंगे हालेलोया देखिए वचन कितना सटीक है कैसे जीवन देता है कैसे हमारे अंग-अंग में ये जोश भरता है कितनी बातें प्रभू ने आज मुझे और आपको याद दिलाई हैं कि आप कोई साधारन व्यक्ति नहीं है आप पिता के सिहासन के पास उसके स्वर्ग राज में विराज मानें दाइना हाथ उठाकर अंगिकार करें और इस वचन को दोराएं अफेसियों के नाम संत पॉलुस का पत्र अध्याए दो पत्संक्याच्छे उसने इसा मसी के द्वारा हम लोगों को पुनरजीवित किया और स्वर्ग में बिठाया आप अपनी जोपडी में हो या आप अपने बंगले में हो या आपके घर की छट चू रही हो अगर आप विश्वास करते हैं तो आप उस जगा पर नहीं आप परमेश्वर की हुजूरी में आप उसके स्वर्ग राज में बैठे हैं आमेन आमेन हालेलुया येसु के इस्तुति हो एक आखरी वचन आज के लिए हम पड़ेंगे गलातियों के नाम संत पौलुस का पत्र कि जब पौलुस में इतना जोश आ गया पौलुस जब प्रभु के वचन से भर गया आत्मा की मामूरी से भर गया और उस पर अभिशेक हो गया तो वो कहने लगा अब से मैं नहीं जीता हूं अब से कौन मुझ में जीता है मसी मुझ में जीता है अध्याय दो, गलातियों के नाम, letter to the Galatians, chapter 2, verse 20 अब मैं जीवित नहीं रहा, बलकि मसी मुझ में जीवित है अब मैं अपने शरीर में जो जीवन देता हूँ, उसका एक मात्र प्रेरना स्रोत इश्वर का पुत्र में विश्वास, जिसने मुझे प्यार किया और मेरे लिए अपने को अर्पित कर दिया है, हालेलुया येशु की स्तुति हो, येशु को धन्यवाद तो पवित्र आत्मा ये काम करता है मेरे और आपके जीवन में मैं सुभा तक बोलता रहूँगा, खड़े होकर, ठकूँगा नहीं आपको ठकने भी नहीं दूँगा क्योंकि मैं अपना वचन नहीं, प्रभु का वचन बोल रहा हूँ विश्वास करना प्यारे भाई और भे क्यों? क्योंकि प्रभु के वचन में जीवन है जो कोई बोलता है, उसे जीवन मिलता है जो कोई सुनता है, उनके हिर्दे छेद जाते है और जो इसे ग्रहन कर लेता है, वो तो समझना की रुपांतरित हो गया है हालेलुया योहन का सूसमा चार, अध्याए 15 पत संक्या 3 जो शिक्षा मैंने तुम्हें दी, उसके द्वारा तुम शुद्ध हो गए हो आज मेरे भाई बहन जो ऑनलाइन प्रातना में जिनोंने ये वचन सुना है पवित्र आत्मा को रिसीव करना, वचन को रिसीव करना और ये सारी बाते नया जीवन आपके जीवन में बहने लगेगा अनॉइंटिंग रिसीव करना, एक एक चीज के उपर, अपनी छोटी धेली के उपर अगर आप आटो रिक्षा चलाते हैं तो उसके उपर साइकल पे समान बेचते हैं तो उसके उपर अगर चाय नास्था बेच का ठेले पर काम करते हैं तो उस पर भी बरकत होगी क्योंकि मेरे बच्चन नहीं, विदी विवरन ग्रंत अध्याय 28 पत संक्या एक प्रभू कहता है मैं तेरे आटा गुंदने की परात को भी आशिरवात दूँगा तेरे बकरी के बच्चे को आशिरवात दूगा बकरी का बच्चा अगर मुर्गी का बच्चा है तो इसको भी मिलेगा अगर वो बकरी के बच्चे को आशिरवात दे सकता है प्यारे भाई और बहन जिसमें आत्मा नहीं है तो उन लोगों को कितना आशिरवात देगा जो आत्मा से संचालित है आमेन ये अनाइंटिंग रिसीव करके जाना इस वक्त हम चंगाई की प्रात्ना में जा रहे हैं आने वाले 15 से 20 मिनट संपूर्ण हिर्दय से समर्पित होते हुए प्रभु का आत्मा को हम ग्रहन करेंगे और ये वचन मेरे और आपके जीवन में काम करें इस विशेश क्रपा के लिए बंधन तूटने के लिए आईए हम प्रात्ना करेंगे कि प्रभु हमारे बंधनों को तोड़ो हमारे बंधनों को तोड़ो हमारे जीवन से हर कश्ट हर बिमारी हर दुख हर कर्ज का बंधन टूट जाए हालेलुया, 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 हाल मिश्व मिश्वास के साथ बोड दोर एoptर वागिमढ़ने करी हालेलुया, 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 हाल बंधन तोड़ो बंधन तोड़ो येशु मेरे अलेलुया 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 दया करो दया करो येशु मेरे गये अलेलुया, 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 कुछ यहाद में खाई है, जारे बंदद दोगे अपिशेक, अपिशेक, अपिशेक ते, आत्मा, आत्मा, आत्मा ते अलेलुया, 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 अलेलुया पावन लहू से हमें धोडे, अलेलुया, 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 अलेलुया तेरे पापों को देगा मिता, सब लोगों से देगा शिफा तेरे पापों को देगा मिता, सारे रोगों से देगा शिफा पौबा करे सिंदगी बचा, ये सुके लहू में रंग जा तुझे चंगा किया है ये सुने उस्ते दिल में तो अपने बचा येशु के लव में रंग जा प्रभु का अभिशेक आपके और आने प्रभु की शांति आने प्रभु की चंगाई आने ये शुके लव में रंग जा तुबन जाओ उसका चहेता जिसने लव में खरीदा तुबन जाओ उसका चहेता जिसने लव में खरीदा तू बन जाओ उसका चहेता जिसने लगों से अपने खरीदा तू बन जाओ उसका चहेता जिसने लगों से अपने खरीदा जिसने की का लगों में रंग जाओ जिन्दे की कल लगों में रंग जाओ तूछे चंका किया है ये सुने उसे दिल में तू अपने बसा एकता है शोती लह हुमेरम्जा शोती लह काण शोती लिखिए, और उम्यम्जा शोती लह करे लिखे लुझा ल्गने का जनक वेसे, फोनाम शोती लह कं शोती लेगा बेशो के लगो में रंगे जा आलोई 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 अब इस आत्मा तेरा विशेक मिले, पैंसर के बंदर आसाद हो जाएं, उस आत्माओं से पिड़िस लोग आसाद हो जाएं, धुरियादत में बद्रे लोग आसाद हो जाएं, ये तुके नमपर, औरोना वाइरस में पड़े होएं, लोग इस तमें चंगाई पाएं, चंगाई, हेलिग, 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 हे जिन और चमत्कार हो जाए जिन और चमत्कार हो जाए एक बेहन जो एलर्जी से बहुत ज्यादा परिशान है अपनी एलर्जी के बारे में उसे बताने में बड़ी शर्म आती है त्यारी बेहन प्रभु तुझे चंगाई दे रहा है आज तु अपनी इस एलर्जी से मुक्त हो रही विश्वास कर और अनॉइंटिंग को रिसीव कर अभिशेक को आप रिसीव करें तेरे विश्वास ने तेरा उधार किया आज से बहुत समय से तु इस रोग से ग्रसित है और ये अलर्जी तुझे छोड़ती नहीं है तु किसी को बता भी नहीं सकती है प्रभु तुझे आज आज़ाद करता है आमेन एक भाई जो इस वक्त आंसू बहा कर नशा छोड़ने के लिए द्रड निश्चे है लेकिन बार-बार गिर जा रहा है प्रभु कहता है डर मत मैं तेरे साथ हो और मैं तेरी सहायता करूँगा आमेन एक भाई जो इस वक्त अपने परिवार के लिए बहुत चिंतित है क्योंकि उसके परिवार पर बहुत करजा है और वो रो रो कर प्रात्ना कर रहा है उसने कई बार सोचा है कि इस जीवन में उसका जीना अच्छा नहीं है क्योंकि उसके सारे रास्ते बंद है तुझे प्यार करता हूँ, मैंने तेरे आंसुओं को देख लिया है, अब मैं तुझे इसे मुक्त कर दूँगा, आमेन, कुछ भाई बेहन जिनके गर्ब में रसोली है, इस वक्त फ्रातना कर रहे हैं, येश्यु मसी का पवित्र लहू, मैं आपके पेट की नस-नस में पवित गुठनों पर लगाएं, अपने जोडों पर लगाएं, जो माईग्रेन से पेडित हैं, गले पर लगाएं, अपने सिर पर लगाएं, और जो कंधों के दर्द से पेडित हैं, स्पॉंटलाइटस की विमारी से पेडित हैं, प्रभु आपको स्पर्ष कर रहा है, इस वक्त आ प्रभु येशु आपकी रोगशया को सपर्ष कर रहा प्यारे भाई, आपके लिए बहुत प्रात्ना किया जा रहा है, इसके घर के लोगों से मेरा निवेदन है कि इसके लिए प्राश्शित करें और प्रार्थना करें, इसकी पतनी प्राश्शित करें और प्रभु से माफी मांगें और अपने शब्दों को वापस लें और प्रभु कहता है तब तु मेरा अधिवक्ता बन जाएगा और तुझ पर दया की जाएगी क्योंकि मैंने तेरे आंसियों को देख लिया है मैं तेरे खावों को अच्छा कर दूँगा आमेन रोशनी और आसकर आपके परिवार के लिए प्राथना करते हैं पॉलीना नाग के अच्छे स्वास्त के लिए हम प्राथना करते हैं मरियानुस टेटे लूसी ग्रेस के बच्चों के परिवार के लिए हम प्रात्ना करते हैं फ्रांसिस रोड्रिक्स और उनके परिवार को प्रभु स्पर्ष करे सुनीता टिर्की को प्रभु ने स्पर्ष किया और क्रोध से मुक्त किया है पुश्पा खेरवार प्रभू आपको छू रहा है आपका कैंसर आपकी बिमारी आपके शरीर को छोड़े और क्रूस के नीचे जलकर राख हो जाए आमेन जौन रिशब को चंगाई मिले और अनिल को कोट से जमानत मिल जाए अंजला को हाथ का दर्द है उससे छुटकारा मिले दुनातुस कुजूर और फुलमनी के लिए प्राथना करते हैं राजीव एका को नौकरी का प्रबंद करे श्रीमती मेरी को प्रभू नौकरी का प्रबंद करे सैलरी का प्रबंद करे सबीता लकरा मा के लिए प्राथना करें बहुत बिमार है रभू उने सपर्ष करें नीरा कुजूर के बेटे अविनाश कुजूर को लिए प्राथना करते हैं अपनी परिक्षाओं में सफलता पाएं डॉक्टर सोनू मसी उनके परिवार के लिए प्राथना करते हैं अनूपा भेंगरा की बिमारी हर दुख तकलीफ प्रबुदूर करे और बेरोजगारी से छुटकारा प्रदान करे इस विशेश कृपा के लिए हम प्राथना करें और कहें आत्मा का देदो वो मसा जिससे कि हमारे बंधन तूट जाएं हमारी रसोलियां जलकर राख हो जाएं पत्थरियां जलकर राख हो जाएं बड़ा हुआ बीपी, बड़ी हुई शुगर, बड़ा हुआ क्रेटीना ये श्यमसी के पवित्र लहू से आपके शरीरों को छोड़े ये दुष्ट शक्ती और क्रूज के नीचे जैसा कि उसने वादा किया कि शतान की हर एक चाल को उसको आपके पैरों तरे डाल देगा इस बचन के द्वारा हम आईए आत्मा की अगवाई मांगें आलेलुया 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 आलेलोया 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 पाक रुका दे दे वो मसा ये सूजी मुझे पाक रुका दे दे वो मसा पाक रुका दे दे वो मसा ये सूजी मुझे पाक रुका दे दे वो मसा फिर से एक बार पाक रुका दे दे वो मसा ये सूजी मुझे पाक रुका दे दे ओ मसा चखू तेरे प्यार का मजा ये सूझी मुझे पाक रुका दे दे ओ मसा Receive the anointing पाक रुका दे दे ओ मसा आत्मा को ग्रहन करना पाक रुका दे ओ मसा पाक रुका दे ओ मसा ये सूझी मुझे पुराने जीवन को छोड़ें नया जीवन धारण करें येशू से कहें मेरे जीवन को बदल मेरे विचारों को बदल मांगो मैं दुआ परों तुससे पदल तो येशू मेरे विचार आने लो या आने लो या आने लो या मैं सबके लिए मैं तैरियों को करूं मैं शमा ये सूझी मुझे पाकरू का दे दे ओ मसा ये सूझी मुझे पाकरू का दे दे ओ मसा ये सूझी मुझे पाकरू का दे दे ओ मसा बेता तू है बाप भी तू है बेता तू है बाप भी तू है आने लो या अंगी कार करे पूरे मन से पूरे हिर्दे से ये सूरू है पाक भी तू है तू ही तू है तू ही तू है पूही सत्य मार्ग और जीवन ये सूझी मुझे पाकरू का दे दे ओ मसा तालिब दंकर पाकरू का दे दे ओ मसा ये सूझी मुझे पाकरू का दे दे ओ मसा ये सूझी मुझे पाकरू का दे दे ओ मसा ये सूझी मुझे पाकरू का दे ओ मसा पाकरू का दे दे ओ मसा ये सूझी मुझे पाकरू का दे दे ओ मसा पाकरू का दे दे ओ मसा आतमा आपको इसपर्ष करड़ा जू रहा है धंडक के रूप में पसीन के रूप में आग की रोशनी के रूप में एक छमकदार विजली के रूप में आपके परिवार को आपके बच्चों को, आपके काम को, आपके शरीर को, ये मसीच छू रहा है हालेलूई, हालेलूई, हालेलूई मरियानुस एकका, प्रभु आपको स्पर्ष करता है आपकी बिमारी को प्रभु दूर करता है निमिता राजेश आपकी सास जो छे साल से बेड़ पर है एश्यमसी का पवित्र लहू आपके सास के शरीर के उपर उडेलता है प्रभू आपसे कह रहा है कि अब मैं तुझे आंस्वों को देखा उसे चंगा कर दूँगा तु मेरा आदर कर और मैं तेरा आदर करूँगा और वचन के द्वारा तु शुद्ध हो गई है आज के वचन को ग्रहन कर हालेलुया प्रभू येश्यमसी रेचल और लिसा को ब्लेस कर रहे हैं इस वक्त रेचल और लिसा प्रभू आपको ब्लेस कर रहे हैं, अनॉइंटिंग रिसीव करना, उश्पा खेरवार प्रभू आपको स्पर्ष कर रहे हैं, आपका कैंसर जल्दी प्रभू आपको ठीक करेगा, बचन को ग्रहन करना, पशताप करना, पुराना जीवन त्यागना, हर एक न और प्रभीना जादव, आपकी मा के जीवन में जो थाइरोड है, एसिडिटी है, पेट की बिमारी है, प्रभू आपको स्पर्ष करे, सिसीलिया के पदी को प्रभू स्पर्ष कर रहे हैं, मन परिवर्तन का वर्दान दे रहे हैं, उनेयन करकेटा, अयान करकेटा, जो बोल नहीं सकता, निशान सिंग जी बोल सुन नहीं सकते हैं, लाल सिंग का बेटा जो बोल नहीं सकता है, आपको प्रभू स्पर्ष करे, एंजल और सैंसन के जीव के बंदन खुल जाएं, और ऐसे तमाम लोग जो बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते हैं, प्रभू का वचन ग्रहन करने और बोलने के योग्य बन जाएं आमेन समीर भेंगरा आपको प्रबु नशे से चुटकारा देने का वादा कर रहे हैं रोहित की शरीर की कमजोरी और बुखार और खासी को प्रबु दूर करने का वादा करते हैं आमेन विराज धाम को स्पॉंडलाइटिस और ट्यूमर से चंगाई मिले अखिलेश की दादी को मोतियाबिंद से चंगाई मिले राजशरी को संतान का सुख मिले जोजफ और क्रिस्टीना का संतान का सुख मिले रनीशा, बहन रनीशा को प्रबु ने छुआ और उसे चंगाई प्रदान की है, उसकी मेमरी वापस आ गई है, हम प्रभू को धन्यवाद देते हैं, आमेन नीलिमा कुजूर को पती को हाई ब्लड प्रेशर चंगाई मिले, मनोज तिर्की के गुप्त अंगों की बिमारी, प्रभू उसे दूर करता है हेलेन मुंडरी, आपके परिवार में सभी शतानी शक्तियां दूर हो जाएं, विनोध और सरोज को संतान का सुख मिले मेहन कमलेश और उनके पूरे परिवार को उनके बेटों को और बहु को और नाती पोतों को प्रभू आशिरवाद प्रदान करे सिलमंती मिगवारे को करजों से मुक्ति मिले पूनम और रंजन को संतान का सुख मिले जैशरी परमार को आपकी बेहन के लिए प्रातना करते हैं जो 20 सालों से बिमार है ये शुमसी आपको सपर्ष करे और चंगाई प्रदान करे आमेन सुष्मा गूरिया आपके बेटे अयूष को पढ़ाई में मन लगे प्रभू आपको आशिश दे क्रिस्टोफर डेविड को करोना से चंगाई मिले विक्रम जी सिंग को ब्रेन की प्रबलम है चंगाई मिले प्रतिग्या गुपता के यूटरस की जो प्रबलम है उसे छुटकारा मिले और जोतीलाल के जो भी समस्या है जोती के जो भी समस्या है ऐसे तमाम बहने जिनको यूटरस की समस्या है अपना दाहिना हात उठाएं और इस वचन को रिसीव करें एश्यमसी के नाम से प्रभु का वचन लूकस का सूसमाचार अध्याए 18 पसंख्या 27 हमें बताता है कि जो बातें मनुष्यों के लिए असंभव हैं वो इश्वर के लिए संभव हैं हालेलुया ये वचन मेरे पीछे दोहराएं और इन तमाम बहनों के लिए जिने यूटरस की रिसॉलियां गॉल ब्लेडर की पत्री और गुर्दे की पत्रियां हैं प्रभु कहता है जो बातें डॉक्टरों के लिए असंभव हैं वो इश्वर के लिए संभव हैं प्रभु का बचन कहता है जो बातें मनुश्यों के लिए असंभव हैं वो इश्वर के लिए संभव हैं हे प्रभु येसो पत्री का आत्मा रसॉली का आत्मा गुर्दे की पत्री का आत्मा पित की थैली का आत्मा गैंसर का आत्मा टीबी के रोग का आत्मा स्पॉंडलाइटस का आत्मा वेविचार का आत्मा विशेवासना का आत्मा नशे का आत्मा तेरे बच्चों के जीवन को छोड़े और क्रूस के नीचे जल कर राख हो जाए आमेन लुकस का सूसमाचार अध्याए एक पस संक्या सैंटिस पस संक्या सैंटिस प्रभू ने कहा इश्वर के लिए सब कुछ संभव है कुछ भी असंभव नहीं है मैं विश्वास करता हूँ मैं अंगिकार करता हूँ हालेलुया ओलिव रॉकी जोजफ आपकी बिमारी से प्रभू आपको आजाद करता है नेस्टोर मिंज को वेरिकोसिस वेन से चंगाई मिले ममता तिर्की को बवासीर से छुटकारा मिले अंकिता बेन का ट्रांसफर रुख जाए अश्रफ अंसारी को प्रभू सही सलामत आपने पटना पहुँचाया कल की अराधना के दोरान आपने उसकी प्रातना सुनी प्रभू को धन्यवाद आमेन भाई अजे को प्रभू ने अच्छा स्वास्त दिया प्रभू को धन्यवाद देते आमेन बच्चे मार्शल बगलारी को प्रभू ने अच्छा स्वास्त दिया प्रभू को धन्यवाद आमेन जितने भी भाई बेनों को प्रभू ने कल की अराधना में छुआ था इस वक्त आप मन ही मन प्रभू को गवाही दें और उसका धन्यवाद करें नेहा लकरा आपके पापा का हात अलकॉहल छोड़ने की वज़ा से कापता है और मेरी मा का पैर तूटा है प्रभू का वचन ग्रहन कर प्यारी बेहन और वचन का आदर कर प्रभू कहता है मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा आमेन संदीप सिंग की पूरी बोडी पर काले धब्बे आ गए है येश्यो मसी का पवित्र लहू प्यारे भाई अपने शरीर पर प्रतीक आत्मक्चिन के रूप में लगा और पवित्र किये गए जल से स्नान करना तेरे शरीर के काले धब्बे अभी और इसी वक्त येश्यो मसी के पवित्र लहू से जो जल के रूप में आप पर लगाया जाएगा उससे दूर हो जाएगे आमेन सीमा कश्यप मेरे परिवार को जादू तोने और अविश्वास से बचा प्यारी बेहन कल प्रभू ने आपका गवाई किया था और आत्मा ने कहा था कि इस बचन को मैं बोलूं कि एक परिवार जो जादू तोने में फंसा हुआ है उसे प्रभू आजाद करें और मैंने आपसे प्रभू के नाम पर गुजारिश की थी प्रभू को धन्यवाद कि आज प्रभू ने आपके द्वारा अंगिकार किया कि आप जादू तोने में हैं आप इसको छोड़ दें ये शाया नभी का ग्रंथ अध्याय 42 बद संख्या 2 यहोवा कहता है कि मैं अपनी महिमा किसी को नहीं दे सकता हूँ इसलिए गणना ग्रंथ अध्याय 22 बद संख्या 22 कि इसरायल के खिलाफ कोई तंतर मंतर जादू टोना अभिचार नहीं चलेगा ये शाया नभी का ग्रंथ बचन में बताता परमेश्वर कह रहा है कि तू अपने स्वास्त की उमंग में ये कहती जाती थी कि अब मेरा कोई कुछ नहीं कर सकेगा तेरे तंतर मंतर की भरमार बातों के कारण अब तुझ पर दो भी पत्तियां तूट पड़ेंगी और वो एक है विद्वापन और दूसरा है तू संतान से वंचित रहेगी अगर हो भी जाएगी तो वो तेरे पास नहीं रुकेगी हालेलुया इसलिए प्यारी बहन आप इस तंतर मंतर को छोड़ें प्रभू के पास लोट कर चले आएं क्यूंकि प्रभू कहता प्रकाशना ग्रंत अध्याए उन्निस और आखरी अध्याए में कि ऐसे लोगों का भाग दूसरी मौत होगी वो कुते, अत्याचारी, नीच, तंतरिक और ओजे और ये शगुन विचारने वाले ऐसे लोगों का भाग होगा कि ये आग की कुंड में इनकी दूसरी मौत होगी तू बचना चाहती है तो आज पश्चताप करके प्रभू से लोट कर चलिया प्रभू येशु आपको आमंत्रित कर रहा, गले से लगाना चाहता, आपको शमा करेगा हम आपके लिए विश्वास करते हैं, तंत्र मंत्र का आत्मा, जादू टोने का आत्मा तेरे पवित्रल लहू से प्रभू येशु अभी और इसी वक्त इसके परिवार को पूर्वजों के पापों से चली आई हूई निरर्थक जीवन चरिया को छोड़े, येशु मसी के क्रूस के नीचे जल कर राख हो जाए, आमेन, हालेलुया, येशु मसी के वचन के द्वारा जो रोमियो के नाम पत दूसरे को शमा करो, अपने शब्द वापस लो, निरर्थक जीवन चरिया के लिए पशताब करो, और अपनी शया को जिस पर तुम रमन करते थे, सोते थे, उसे पवित्र करने के लिए प्रभू से शमा की याचना करो, येशु मसी का पवित्र लहु आपके शैनकक्ष पर, आपके शैया के उपर, आपकी चोखट विछोनों के उपर लगाता हूँ, ताकि प्रभू आपको हर प्रकार के मन मुटाव से, हर प्रकार की बिमारी से, हर प्रकार के गलत रिष्टों से, हर प्रकार के पाप से आजाद करे, आमेन, आमेन, आप गुठनों पर आएं, दोनो एक बच्चा हर एक नव युवक और युवति अपने पापों के लिए प्राश्चित करते हुए प्रभू से शमा के याचना करें अबा पिता इस्राइलियों को सूखे कदमों लाल सागर पार कराने वाले पिता इबराहिम इसहाक और यागुब के इश्वर तेरे इन बच्चों पर दया कर मैं मुसा के जैसे इन हातों को उठाते हुए तेरी प्रजा के लिए प्राश्चित करता हूँ और नविवक युवतियों बच्चों को समर्फित करता हूँ बुजर्गों को जो रेटाइर हो चुके हैं अपने बिस्तर पर हैं इस वक्त अराधना स्थुती में भाग ले रहे हैं तेरा आत्मा इनकी अगवाई करे जो बिजनस में अपना काम आगे बढ़ा रहे हैं उनके दफ्तरों में उनकी फाइलों को ब्लेस करो जो नौकरी की राह देख रहे हैं उन्हें नौकरी का प्रबंद करो आप प्रबंद करने वाले प्रभू हैं प्रभू ये शो आप हटियों में जान डालने वाले पैरों में बल प्रदान करने वाले प्रभू हैं अपने सेवक से विकाओं को चुने हुए अभिशिक्तों को पवित्रताई का जीवन जीने की कर्बा प्रदान करो जितने लोग इस वक्त आसु बहा रहे हैं इनके आसुओं को देखने की कर्बा कर आसाम से देश विदेश से हमारे देश से गोरकपुर से दिली से हमारे धरम प्रांत से काड़ गुदाम से बरेली से जितने लोगों ने प्रातना मांगी है और जो दर्शना बिलाशी हैं गुठनों पर हैं साश्टांग प्रणाम किये हुए हैं जैसे तुने एलिया की प्रातना को सुना, एस्तर की प्रातना को सुना, दानियल की प्रातना को सुना, दाउद की प्रातना को सुना, उसका पशताब स्विकार किया। इनके शरीरों से बवासीर की विमारी, खुजली की विमारी, एनर्जी की विमारी, पत्थरियों की विमारी रोग शया प्रभु हर प्रकार का सहुए का रोग इनके शरीरों को छोड़े और तेरे क्रूस के नीचे जल कर राख हो जाए मैं तेरा दास अयोगिस सेवक तुछ से निवेधन करता हूँ तू अपने दास की प्राथना को और उसकी वाणी को सच प्रमानित करता ये तेरा वचन है आज जो वचन तुने अपने दास के मुख से बोला है ये वचन तेरे बच्चों के जीवन में इनके परिवारों में पूरा हो जाए हमारे हाथ पैरों में बल प्रदान कर और प्रभु ये शुख हम तेरे चल्णों में समर्पित होकर पापों और गुनाहों के लिए तौबा क करते हैं हमारी प्राथना को बोल कर हमारे को धार करता ये शुख हसी के द्वारा हुआ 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 है साश्टांग प्रणाम करें और इस वक्त हम प्रभु को समर्पित हो जाएंगे समर्पन है प्रभु ये सो समर्पन है प्रभु ये सो Keep surrendering, keep surrendering. This is a time of surrendering. समर्पन का समे है समर्पन है प्रभु ये सो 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 अपने गुस्से को अपने जीवन को तेरे पास राया हो समर पड़े है ब्रभु येशू समर पित करते जाएं समर पड़े है ब्रभु येशू समर पड़े है ब्रभु येशू अपने बिजनस को अपनी खेती को अपने बिजनस को, अपने खेती को, अपने बच्चों को, अपने घर को अपने बच्चों को, अपने घर को, तेरे पास लाया हो, तेरे पास लाया हो समरपण है प्रभु येसु समरपण है प्रभु येसु मेरे जीवन को, मेरे घर को मेरे जीवन को, मेरे घर को, तेरे पास लाया हो समरपण है प्रभु येसु समरपण है प्रभु येसु समरपण है प्रभु येसु समरपण है प्रभु येसु तेरे पास लाया हो तेरे पास लाया हो समरपण है प्रभु येसु समरपण है प्रभु येसु अपना सिर जुकाएं प्रभु का शीरवात गहन करें करें प्रभु येसु समर्भु येसु कर दो कर दो जलाल हो जलाल हो मेरी सिंदकी में तेरा जलाल हो मेरी सिंदकी में तेरा जलाल हो कोई दुख ना कोई भी मलाल हो जलाल हो गोडाली हमेशा कायम रहे जिसकी मसी बुनियात हो कायम रहू मैं अपने मसी में जिसकी अजब मिसाल हो जलाल हो तेरे होटों पे तेरा ही नाम हो अब तेरा ही मुझ को खयाल हो कोई दुख ना कोई भी मलाल हो कोई दुख ना कोई भी मलाल हो जलाल हो जलाल हो जलाल हो जलाल हो बोलो प्रभु येश्य मसी के नाम की जय सब को जय है सुकी प्रभु आपको आशिश दे जलाल हो जय हो जय हो जह जह हो झाल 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 जय जह प्रतर ऑ्रतर ये तो